हेलो दोस्तों, welcome to the new video. आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक टैबलेट का mobile foldable holder stand. Basically बहुत ही यूज़फुल गैजेट है, इसलिए मुझे लगा कि मैं आपके साथ इसको शेयर करता हूँ। जो फ़ोन स्टैंड्स होते हैं वो दो प्रकार के आते हैं, एक तो प्लास्टिक क्वालिटी में होते हैं और एक एल्यूमिनियम क्वालिटी में होते हैं। तो ये एल्यूमिनियम क्वालिटी का है, जिससे कि बेसिकली एक हैवी हैवी टैबलेट्स और Mobile को भी ईजिली होल्ड कर पाता है। इसके ऊपर अगर आप देखेंगे तो इसका एम आर पी दिया गया है one four nine nine, but I have got this for only rupees three fifty. Three fifty rupees में मुझे मिला है। आइए इसे खोलते हैं। इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें नीचे चार ग्रिप्स दी हुई हैं, जिससे कि इसका नीचे होल्ड अच्छा बना रहता है। उसके साथ साथ यहाँ पे एक ग्रिप है और यहाँ पे भी ग्रिप दी हुई है। इसको आप फोल्ड करके इजीली किसी बैग में भी कैरी कर सकते हैं। मैं आपको इस पर अलग अलग साइज़ के फ़ोन एक बार यूज़ करके दिखाता हूँ, तो इसमें आप देखेंगे कि इसका क्या क्वालिटी है। अब इसको फ़ोन को आप ऐसे भी रख सकते हैं, फ़ोन को आप ऐसे भी रख सकते हैं। और आइए इसको दूसरे साइज़ के फ़ोन के साथ एक बार ट्राई करते हैं। अगर आपका फ़ोन छोटा है और थिकनेस ज़्यादा है तब भी ये इस, इसको इस तरह से यूज़ कर सकते हो, इसको इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका बड़े साइज़ का फ़ोन है, still it can be use like this. इसमें एक और अच्छी बात है कि यहाँ पे स्पेस दी हुई है और इसके पीछे भी यहाँ वायर के लिए स्पेस दी गई है। सो उसके ये फ़ायदा होता है कि आप इस स्टैंड को चार्जिंग करते करते भी यूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ से वायर आ जाएगी, इस तरह से चार्ज होता रहेगा फ़ोन, और उसके साथ भी आप इस पर वीडियोस देख सकते हैं या फिर वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं। आइए अब मैं इस पर आपको एक बार अपना आईपैड स्टैंड करके दिखाता हूँ कि इसकी इतनी स्ट्रेंथ है कि इसमें आईपैड भी इजीली होल्ड हो जाता है। तो देखिए दोस्तों, मैंने इस पर अपना आईपैड लगाया है, तो आप देख सकते हैं कि इसकी इतनी स्ट्रेंथ रहती है कि एक बहुत इतने बड़े टैबलेट को भी होल्ड कर सकता है और साथ साथ छोटे फ़ोन्स को भी होल्ड कर सकता है। सो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये गैजेट पसंद आया होगा। बेसिकली इसका मेन यूज़ ये है कि आज की डेट में हम लोग बहुत सारी वीडियो कॉल्स करते हैं और उसके साथ साथ हम लोग मूवीज़ भी देखते हैं, और ज़्यादातर अगर हम इसको हाथ में लेके देखेंगे तो हमारे हाथ थक जाता है, गर्दन दुख जाती है, क्योंकि हमें नीचे सिर करके देखना पड़ता है। तो उसकी जगह ये अगर स्टैंड लिया जाए तो ये सारी चीज़ें इससे बेहतर हो जाएंगी। आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।